Kangra चंबा लोकसभा युवा कांग्रेस के अध्यक्ष एवं धर्मशाला विधानसभा उपचुनाव में कांग्रेस प्रत्याशी रहे विजय इंद्र करण की अध्यक्षता में युवा कांग्रेस ने उपायुक्त कांगड़ा के माध्यम से प्रदेश के राज्यपाल को ज्ञापन भेजा है। साथ ही कोरोना संकट काल में प्रदेश सरकार के स्वास्थ्य विभाग में हुए घोटाले को लेकर शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन भी किया गया।
कोरोना संकट के दौरान स्वास्थ्य विभाग में मास्क, सैनिटाइजर और पीपीई किट्स खरीद को लेकर भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं। युवा कांग्रेस ने स्वास्थ्य विभाग में हुए घोटाले की न्यायिक जाँच करवाने की मांग उठाई और साथ ही इस सारे मामले पर प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर से नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देने की भी मांग की। Kangra चंबा लोकसभा युवा कांग्रेस के अध्यक्ष विजय इंद्र करण ने कहा कि वर्तमान में स्वास्थ्य विभाग की देखरेख मुख्यमंत्री द्वारा की जा रही है और ये घोटाला भी स्वास्थ्य विभाग से जुड़ा है, इसलिए मुख्यमंत्री को नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए। उन्होंने कहा कि जिला कांगड़ा में धारा 144 और डीएम एक्ट लागू है, इसीलिए युवा कांग्रेस के पाँच कार्यकर्ताओं ने ही जिलाधीश को ज्ञापन सौंपा है। उन्होंने कहा कि अभी तो युवा कांग्रेस जिला मुख्यालय पर ही ज्ञापन सौंप कर अपना विरोध जता रही है और अगर सरकार ने कांग्रेस की न्यायिक जाँच की मांग पूरी नहीं की तो आने वाले समय में युवा कांग्रेस विधानसभा स्तर पर धरना प्रदर्शन कर सरकार की कारगुजारी के खिलाफ लोगों को जागरूक करेगी। उन्होंने कहा कि वर्तमान में जहाँ पूरा प्रदेश संकट की घड़ी से गुजर रहा है, वहीं स्वास्थ्य विभाग में लगातार घोटाले हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि ऑडियो क्लिप से स्पष्ट है कि इस भ्रष्टाचार में और भी लोग शामिल हैं।
महामहिम राज्यपाल जी को डीसी साहब के माध्यम से एक ज्ञापन दिया है, जिसमें हमने मांग की है कि इस पूरे प्रकरण की हाईकोर्ट के सिटिंग जज द्वारा एक न्यायिक जाँच हो और मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी भी नैतिकता के आधार पर अपना इस्तीफा दें, क्योंकि कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग की देखरेख मुख्यमंत्री जी ही कर रहे हैं। धारा 144 के चलते और डीएम एक्ट जो है वो हमारे कांगड़ा में लागू है। इसके चलते हम चार पाँच लोग ही जाके डीसी साहब को ये ज्ञापन सौंप के आए हैं। देखिए, अभी तो हमने ज़िला हेडक्वार्टर जो पार्लियामेंट के हमारे अध्यक्ष हैं, सारे अपने अपने लोकसभा के हेडक्वार्टर्स में ये धरना दे रहे हैं और अगर हमारी डिमांड नहीं होती है पूरी तो आने वाले समय में विधानसभा लेवल पे हर एक विधानसभा में आप देखेंगे कि हमारे युवा कांग्रेस के कार्यकर्ता जो हैं इस धरना और प्रदर्शन करेंगे और लोगों को जागरूक करेंगे कि ये सरकार कर क्या रही है।
सिटी चैनल के लिए धर्मशाला से Nripjeet Nippy की रिपोर्ट।